Hello guys welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे नेटफ्लिक्स ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आज यानी कि 6 दिसंबर को रिलीज की गई new movie Christmas as usual के बारे में। डेढ़ घंटे की ये मूवी को हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इंडिया में रिलीज किया गया है आज, जिसमें आपको इंडियन कॉमेडियन Karan Gill देखने को मिलेंगे, जो कि पहले अपने यूट्यूब चैनल पे मूवीज रिव्यूज किया करते थे और बाद में ये स्टैंड अप कॉमेडियन शो करने लगे थे। ये Christmas based romantic comedy movie कैसी है, आपको देखनी चाहिए या नहीं, सब बताएंगे इस वीडियो में। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को Subscribe करिए जरूर जाना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मूवी की स्टोरी के बारे में। तो ये एक रियल स्टोरी पे बनी हुई मूवी है, ऐसा हमें बताया गया है मूवी की स्टार्टिंग में ही। मूवी की स्टार्टिंग में ही हमारे करण भाई जो कि जशन जोशी का किरदार इस मूवी में निभा रहे हैं, इस मूवी में वो अपनी गर्लफ्रेंड थिया को शादी के लिए प्रपोज करते हैं और दोनों एंगेजमेंट कर लेते हैं। अब क्रिसमस आ रही है तो थिया को इस बार क्रिसमस अपने होम टाउन यानी कि नॉर्वे में अपने परिवार के साथ मनाना है और वो साथ में जशन को भी अपने अपनी फैमिली के साथ मिलवाने के लिए क्रिसमस पे उसको अपने साथ ले जाती है ताकि उसका परिवार और उसकी माँ जशन के बारे में जान सके। अब जशन इंडियन होने की वजह से उसका कल्चर नॉर्वे के कल्चर से काफी ज्यादा डिफरेंट है, तो वो थिया की फैमिली को इंप्रेस करने के लिए पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन उससे कोई ना कोई गलती हो ही जाती है और ये सब कुछ हमें एक कॉमेडी तरीके से बताया गया है जो कि आपको देखने में काफी मजा आएगा। अब वहीं पे थिया के एक्स बॉयफ्रेंड की भी एंट्री होती है मूवी के बीच में, जो कि थिया की माँ को पहले बहुत ही ज्यादा पसंद था। अब क्या थिया अपनी माँ को खुश कर पाएगी और क्या जशन उनकी नजरों में फिट बैठ पाएगा या नहीं, यही सब कुछ देखने के लिए आपको इस मूवी को देखना पड़ेगा। बात करें अगर मूवी की कॉमेडी के बारे में तो इसका मेन प्लस पॉइंट यही है, कॉमेडी इस मूवी की जान है। जैसे हमारे इंडियन कल्चर और नॉर्वे के कल्चर को एक कॉमेडी तरीके से बताया गया है, वो आपको देखने में बहुत ज्यादा मजा आएगा। जो भी इंडियन कल्चर के बारे में इस मूवी में बताया गया है वो भी देखने को आपको बहुत मजा आएगा। नॉर्वे के कल्चर में भी थोड़ा बहुत इसमें बताया गया है। मूवी में काफी देर तो हमें यही बताया जाता है इंडियन कल्चर के बारे में और नॉर्वे के कल्चर के बारे में, और दोनों में डिफरेंस के चलते जो भी यहाँ पे जशन से गलतियां होती हैं वो एक बहुत ही कॉमेडी तरीके से बताया गया है इस मूवी में। बात करें अगर मूवी की लोकेशंस के बारे में तो लोकेशंस काफी ज्यादा खूबसूरत है। ये मूवी पूरी की पूरी नॉर्वे में शूट हुई है तो लोकेशन देखने में काफी ज्यादा मजा आता है। मूवी की लेंथ ज्यादा लंबी नहीं है, मूवी सिर्फ डेढ़ घंटे की है जो कि आपको बिल्कुल भी लंबी महसूस नहीं होती। अगर हम बात करें इस मूवी को आप अपनी फैमिली के साथ देख सकते हो या नहीं, तो आप इस मूवी को बिल्कुल अपनी फैमिली के साथ देख सकते हो। मेरी तरफ से इस मूवी को रहेगी रेटिंग सिक्स आउट ऑफ टेन। अगर आप भी एक क्रिसमस पे बेस्ड रोमांटिक कॉमेडी मूवी देखना चाहते हो जिसमें एक इंडियन कैरेक्टर पे बहुत ही ज्यादा बेस ये मूवी हो, तो आप इस मूवी को एक बार जरूर ट्राई कर सकते हो। ये मूवी आज यानी कि 6 दिसंबर को नेटफ्लिक्स के ऊपर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रिलीज हो चुकी है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें। हम आपसे मिलते हैं ऐसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you.
Audio Jungle.